Hello students, welcome to Maths Calculator Start करते हैं Question number 1 from exercise 8.5 Point the sum in each of the following अब यहाँ पर decimal में कुछ figures हैं, हमें उन्हें add करना है Start करते हैं सबसे पहले हैं आपका 0.007 Next है 8.5, अब addition में हम क्या करते हैं, जैसे 1's की place है, तो 1's की place के नीचे 25 है और 107 है तो हम क्या करते हैं, 1's के नीचे 1's 10's के नीचे 10's 100 के नीचे अगर कुछ है तो वो रखते हैं इसी तरह से decimal में भी होता है सारी place value के हिसाब से ही हम number put out करेंगे, तो यह है Next है 8.5, अब इसने 5 क्या है, और 8 क्या है 8 है 1's की place पे तो यह हो गया 8.5 है 10th place में, यहाँ पर आएगा क्योंकि यह भी 10th place है that means decimal के नीचे decimal, once के नीचे, once 10th place के नीचे 10th place अब next, 30.08 तो 30.08 30.08 क्योंकि यहाँ पे 0 क्या है, यह वाला 10th place में और 8, 100th place पे हैं, अब यह 1000 place तो सबको हम 00 लगा के 1000 place तक नंबर बना लेंगे क्योंकि आगे लगा के जो 0 हम आगे लगा था उसकी कोई value नहीं होती है अब हम इनका addition करेंगे 7007 8 में 00 एड़ करा 8 5 में 00 एड़ करा 5.8 में 00 करा 8 और यह 3 तो answer हो गया 38.587 next 15 तो यह क्या है 1's का नंबर है 10's का नंबर है तो इसके बाद आएगा decimal और उसके बाद हमने लगा दिया 0 एक वर एक ही रिप्ट पे हम फिर next है 0.632 अब इसमे 1's की place पे क्या है 0 decimal के नीचे decimal 632 6 क्या है 1's की 10th की place पे 300th place पे और 2000th place पे 0 put out कर दिया last 13.8 13 में 3 क्या है 1's का नंबर और 1 10th का और 8 10th place का तो यह इस तरह से हमने बागी जगे 0 लिख दिया है तो इनको add करें हैं तो क्या होगा 2 में 0 0 add क्या 2 3 में 0 0 add क्या 3 6 और 8 14 का 4 1 carry over 5 1 6 और 3 9 और 1 1 2 तो answer हो गया 29.432 simply जैसे addition करते हैं वैसे ही करेंगे सिर्फ आपको figures को उनकी place के साब से ही रखना है एक के नीचे 10th के नीचे 10th 100 के नीचे 100 1s के नीचे 1s next part करते हैं 27.076 तो इसको लिखते हैं फहले 27.076 अब है 0.55 मतलब 1s की place पे क्या है 0 decimal के नीचे decimal 10th पे 5 फिर 100 पे भी 5 और 1000 पे कुछ नहीं है तो 0 फिर है 0.04 तो जीरो पॉइंट अब 10th और 100th की place पे क्या है 0 तो 10th और 100th की place पे 0 और फिर 4 अब हम इसका addition करेंगे 6 और 4 10 carry over 1 7 प्लस 1 8 और 5 13 का 3 carry over 1 5 और 1 6 decimal 7 2 तो answer होगे 27.630 630 next 25.65 next है 9.005 9 क्या है 1 का number है तो 5 के नीचे 9 लिखा decimal के नीचे decimal 005 अब यह 1000 तक पहुंग लिया यहां 100 तक है तो यहां पे हमने 0 और add कर दिया अब यह है 3.7 10 और 10 पे क्या है 7 और 100 और 1000 पे हमने 0 लिख दिया अब यह add करेंगे हम 5005 5005 6 प्लस 7 13 का 3 carry over 1 5 प्लस 1 6 और 9 15 और 3 18 का 8 carry over 1 2 प्लस 1 3 का answer हो गया 38.3 355 next part करते है first digit है 0.75 next है 10.425 तो 10 यहाँ पे लिखेंगे point decimal के नीचे decimal 7 के नीचे 4 5 के नीचे 2 फिर यहाँ 5 अब यह 1000 तक नंबर आ गया तो उपर भी हमें 0 add कर देंगे next है 2 सिर्फ 1 का नंबर है बागी सब देगे क्या आ जाएगा last में 0 add करेंगे 500 5 5 प्लस 2 7 7 और 4 11 का 1 carry over 1 2 प्लस 1 3 और 1 as it is यहाँ पे आ गया answer हों के 13.175 decimal का बहुत इजी है बस आप place value अपनी ध्यान रखिए कि किस digit की क्या है और वो दूसरी digit के 10 के नीचे 10 की ही आएगी next है 280 0.69 next 25.2 25 में 2 क्या है 10 का नंबर है 5 क्या है 1 का तो यह लिखेंगे है 25 25.2 और यहाँ 9 के नीचे हम 0 लिख देंगे और फिर next है 38 38 क्या है 1 10 का नंबर है 00 यह add करतेंगे हम यहाँ पे 9 0 0 9 6 प्लस 2 8 8 और 5 13 का 3 carry over 1 8 और 2 8 और 1 9 और 2 11 और 3 14 का 4 carry over 1 2 प्लस 1 3 343.89 आपको कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करिएगा अच्छा लगे तो चैनल को लाइक सब्स्राइब करिएगा